दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमारे कई सारे ऐसे दोस्त होंगे जिनका फर्स्ट यूनिट टेस्ट जो है कंप्लीट हो चुका होगा, चाहे वो 11th में हो चाहे 12th में हो। लेकिन यहाँ पे मैं ये भी जानता हूँ कि हमारे कुछ दोस्त ऐसे भी है जिनके एग्जामिनेशन जो है अभी चल रहे हैं या फिर उनके जो एग्जामिनेशन है 20 तारीख के बाद से क्या आपके चालू होने वाले या फिर 26 के आसपास से क्या चालू होने वाले। अब आपके एग्जाम खत्म हो चुके हैं कि चालू होने वाले, प्लीज एक बार कमेंट सेक्शन में बता देना ताकि हमें एक डिटेल इन्फॉर्मेशन की अच्छी खासी क्या मिल जाए। अब दूसरी चीज यहाँ पे हम बात करते हैं, अब जिनके एग्जामिनेशन हुए नहीं है, चालू होने वाले, तो उनके लिए क्या है, तो मैं आपको बता दूं आपके जो ओसीएम के, आप ओसीएम ले लो, चाहे आपका इको ले लो, चाहे आपका बीके हो गया, चाहे आपका एसपी हो गया, ठीक है। अब इसके जो सारे जो वीडियोस है वो आपके ऑलरेडी आपके अपने Pradeep Giri Commerce Academy पे वो आपकी क्या बनकर क्या तैयार है। लिंक्स नहीं मिल रही, वीडियोस नहीं मिल रही, तो एक काम करो, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel का क्या लिंक दिया हुआ है, आप वो जाके ज्वाइन कर लो, वहां पे आपको क्या सारी चीजें मिल जाएगी। अब ये जो चीज है, अगर आप 11th में हो तो आपके लिए भी, अगर आप 12th में हो तो आपके लिए भी है। जितने भी चैप्टर्स आने चाहिए आपके कंप्लीटेड है, यानी स्टार्टिंग में तो दो दो चैप्टर्स ही आते हैं। अगर मैं बात करूं एकेडमिक पैटर्न के हिसाब से तो आपकी दो दो जो चैप्टर्स है वो सभी क्या कंप्लीट क्या हो चुके हैं और वन शॉट वीडियो भी इसकी तैयार है, आप जाके क्या चेकआउट क्या कर सकते हो और नोट भी आपको मिल जाएंगे। अब दूसरी चीज, अब जिनके एग्जाम्स अभी चालू नहीं हुए या फिर चालू ना हुए उनके लिए तो बता दिया। अब जिनके एग्जाम अब जो है खत्म हो चुके हैं, अब वो क्या करें, तो भैया देखो मैं आपको बता दूं कि आपके को खुश होने की जरूरत नहीं है। अब हाल ही में आपकी जो HALF YEARLY जो एग्जामिनेशंस है वो आपके क्या होने वाले, वो चालू होने वाले, सही बात है। और HALF YEARLY को आप सेमेस्टर भी बोलते होगे या फिर टर्म वन का एग्जामिनेशन भी बोलते होंगे। अब यहाँ पे अगर मैं एक प्रेडिक्शन करूं कि आपकी एग्जामिनेशन कब होगी, तो हम सभी से जानते हैं कि जो एग्जामिनेशन होगी टर्म वन की वो दिवाली के पहले होती है। दिवाली आपकी फॉल कर रही है आपकी नवंबर के मंथ में, सही बात है। अब यहाँ पे अगर एक प्रेडिक्शन किया जाए तो अक्टूबर के थर्ड या फिर फोर्थ वीक में हमारी जो एग्जामिनेशन क्या होने वाली है वो स्टार्ट होने वाली है, सही बात है। अब यहाँ पे चीज ये आती है कि अब HALF YEARLY EXAM की प्रिपरेशन हम किस तरह से करें, किस तरह से हम चीजों को क्या एनालाइज करें ताकि हम हमारे यूनिट टेस्ट में हमने जिस तरह से धमाका मचाया वैसे ही हम हमारे HALF YEARLY EXAM में भी क्या धमाका मचा सके। तो दोस्तों चलो एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करें। सबसे पहली चीज, अगर आप एक कॉलेज जाते हो, एक स्कूल जाते हो, ठीक है, तो वहां पे आपको देखने मिलता होगा कि एक सब्जेक्ट के लिए कई सारी टीचर्स होती है, ठीक है, जो अलग-अलग क्लास को क्या पढ़ाती है। अभी जैसे डिवीजन है तो ए बी सी ऐसे करके क्या आपकी तीन टीचर्स है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब तीन टीचर्स होती है जो अलग-अलग क्लास के स्टूडेंट्स को क्या पढ़ाती है, आपका सेम सब्जेक्ट पढ़ाती है, लेकिन टीचर्स है अलग-अलग है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सबसे पहला काम क्या करना वाला है क्या, अब आपको ये चेकआउट करना है कि आपके HALF YEARLY EXAM के लिए कि अब ये जो तीन टीचर्स है पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट लिए, उनके क्या होते हैं, एचओडी होते हैं। कौन होते हैं? एचओडी, आपके सब्जेक्ट्स के एचओडी होते हैं, जो क्या करते हैं उस सब्जेक्ट के पेपर को बनाते हैं, उस सब्जेक्ट का पेपर, क्वेश्चन पेपर जो बनता है उसको क्या डिसाइड करते हैं। समझ में आ गया कि उसे देना चाहिए, पब्लिश करना चाहिए एग्जाम के लिए कि नहीं करना चाहिए, वो क्या डिसाइड करते हैं, चेंजेस क्या आता है वो डिसाइड करते हैं, सही बात है। तो आपको अब ये पता लगाना है कि भैया पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर्स कैसे थे, आपको पीवाईक्यू देखनी है। अगर आप इतने खुशकिस्मत हो कि आपको जो पढ़ाने वाली जो टीचर है वही क्या है, आपके स्कूल के, आपके स्टैंडर्ड के, आपके क्या सब्जेक्ट की एचओडी है। तो भैया बहुत ध्यान देना, ठीक है, बहुत ध्यान देना, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसमें बहुत सारे चांसेस बन जाते हैं कि आपके पीवाईक्यू के क्वेश्चंस हो, यानी पिछले साल जो क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशंस में आए थे उस तरह के सेम क्वेश्चंस आपको इस साल भी के एग्जाम में देखने मिले, तो आपको ये जो चीज है ये आपको बहुत ज्यादा क्या देखने क्या मिलती है, ऐसी बहुत सारी चीजें क्या परफॉर्म की जाती है, समझा। तो पीवाईक्यू एक जो चीज है ये आपके लिए क्या हो सकता है कि आपका ब्रह्मास्त्र हो सकता है जो आपको हेल्प करेगा, ठीक है। अब दूसरी चीज, दूसरी चीज ये है कि हम कॉमर्स वाले करते हैं क्या, मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप 11th स्टैंडर्ड में या फिर 12th स्टैंडर्ड में, तो आपसे गलती क्या होती है? हमसे गलती ये होती है कि हमने कंसेप्ट लेक्चर्स में हम बहुत ध्यान देते हैं, लेक्चर्स में हम बहुत ध्यान देते हैं, हम जो होते हैं वो कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्या कर लेते हैं, हम समझ लेते हैं, समझ में आ गया, अंडरस्टैंड कर लेते हैं। अब अंडरस्टैंड करने के बाद हम क्या होता है, भैया कंसेप्ट समझ गया, टेंशन नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, हम रट्टा मारने वालों में से थोड़ी ना है, हम तो जाएंगे, हम अपनी मर्जी से लिखेंगे क्योंकि कंसेप्ट समझ गया। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं, अब जब ये चीज आप समझ लेते हैं तब यहीं पे आपकी क्या हो जाती है, सबसे बड़ी गलती हो जाती है। तो कहीं ना कहीं जो आपके एक आप चलते हो एक रास्ते पे कि आप एक अच्छा मार्क्स क्या स्कोर करोगे, तो वहीं पे ये जो आपका रास्ता है वो बदल जाता है। ऐसे बहुत सारे जो दोस्त होते हैं हमारे, वो ये गलती करते हैं कि कंसेप्ट समझ लेते हैं और बोलते हैं कि भैया हम एग्जाम में जाएंगे और एग्जाम में ये चीज क्या करेंगे। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको अपने कंसेप्ट समझ लिया, चाहे वो कोई भी हो, चाहे आपका बीके हो गया, चाहे आपका एसपी हो गया, चाहे इको हो गया, चाहे ओसीएम हो गया, जो भी समझ गया, तो आपको क्या करना है, आपको कॉपी करना है। कॉपी इन द सेंस आप क्या कर सकते हो, आप नोट जो टीचर आपकी दे रही है वो कर लो, या फिर खुद से नोट्स बना लो आप इसको, या फिर लिख के एक बार प्रैक्टिस कर लो, ये कर लिया। अब ये कॉपी करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको प्रैक्टिस करना है। क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस कैसे करोगे, अब यहाँ पे ऑलरेडी चैनल पे आप देखोगे तो डेली टाइम टेबल कि आपका एक दिन का जो टाइम टेबल किस तरह से होना चाहिए, किस तरह से हमें चीजों को मैनेज करना है, स्टडी को किस तरह से मैनेज करना है, उसके लिए आपका टाइम टेबल जो ऑलरेडी चैनल पे बना के आपका प्लेस किया हुआ है, आप जाके क्या चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो वहां पे आपको क्या करना है, आपको कंसेप्ट पढ़ना है एक दिन, और एक दिन आपको क्या करना है, आपको उसका क्या रिविजन करना है, ठीक है। तो इस तरह से आप जब करोगे ना, तो अब तब आपको ये जो पर्टिकुलर टॉपिक होगा या फिर जो सब्जेक्ट होगा, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका परफेक्ट होने चालू हो जाएगा, ठीक है। आप प्रैक्टिस कर लिया, आप प्रैक्टिस कर लिया, आपने सॉल्विंग वॉल्विंग कर लिया, आपने थियरी जो है थियरी लिख के देख लिया, हाँ भाई मेरे को आ रहा है, मैं लिख रहा हूँ, मुझे समझ में आ रही है। आप क्या करो, आप टेस्ट कंडक्ट करो। आपके स्कूल में टेस्ट होता होगा या फिर आपके ट्यूशन में टेस्ट होता होगा, या फिर आप कहीं पे बैठे हो तो ग्रुप स्टडी करते हो, तो ग्रुप स्टडी में क्या कर सकते हो कि एक दिन बैठो, अपने से ही क्या कर लो, क्वेश्चंस बना लो, क्वेश्चंस अपने अपने बांट लो, ठीक है। अब या फिर एक आप चीज ये कर सकते हो कि आपको नेट पे बहुत सारे जो क्वेश्चन पेपर्स आपको देखने मिल जाएंगे, तो आपके HALF YEARLY का जितना भी सिलेबस है उसके क्वेश्चन पेपर उठा लो, उस क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं, उस क्वेश्चन पेपर में जितने क्वेश्चन दिए हैं वो आप सॉल्व कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे, वो चीज आप चेक कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे आप टेस्ट दोगे, फिर टेस्ट देने के बाद अब जब आप एग्जाम के लिए जाओगे तो यहाँ पे क्या होगा, आपके लिए जो चीजें होंगी वो बहुत ज्यादा क्या अच्छी हो जाएंगी और आप एग्जाम में क्या अच्छा खासा क्या स्कोर यहाँ पे क्या कर पाओगे। और एक और चीज है, आप प्रैक्टिस तो कर रहे हो, लेकिन आपको साथ ही साथ क्या करना पड़ेगा, रेगुलर रिविजन भी करना पड़ेगा। वो एक एग्जाम्पल है ना कि भैया एक दिन खाना खा लिया तो बार बार खाना नहीं खाते हो, खाते हो ना, तो वही सेम चीज है, एक दिन पढ़ लिया तो नहीं होता है कि आपको वो कंसेप्ट को बार बार क्या करना पड़ेगा, रिवाइज करना पड़ेगा। जब आप बार बार चीजों को रिवाइज करोगे तो आपके दिमाग में चीजें जाएंगी और फिर उस मदद से आप क्या कर सकते हो, आप अपने एग्जामिनेशन में क्या अच्छा क्या स्कोर कर पाओगे। ये स्ट्रैटेजी अपनाओगे तो बट ऑब्वियसली बात है आप क्या कर सकते हो, आप अच्छा खासा क्या स्कोर क्या लेकर आ सकते हो आपके HALF YEARLY EXAM में। अब यहाँ पे मैं 11th वालों के लिए चीजों के लिए बोल दूं, ऑलरेडी 12th वालों ने जो सम्स है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स है वो फेस आउट कर लिया है। लेकिन अगर मैं बात करूं हमारे जो 11th वाले वो नए नए थोड़े, अब तक उन्होंने बीके में जो क्या अटेम्प्ट किया है, बीके में बस थियरी अटेम्प्ट की, ज्यादातर अगर मैं बात करूं तो थियरी आई होगी, और अगर किसी को आ रहा होगा तो अकाउंटिंग इक्वेशन है, ये चीज आपको देखने मिल रहा होगा, ठीक है। लेकिन आपको बता दूं HALF YEARLY EXAM में आपकी जो टॉपिक्स आने के कौन से कौन से चांसेस है। सबसे पहली चीज आपको जर्नल आएगा, दूसरा जो आपका आएगा वो लेजर आएगा, सही बात है। तीसरा जो आएगा आपको सब्सिडारी बुक आएगी। अब सब्सिडारी बुक में भी आपको बहुत सारी चीजें रहती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप सोच रहे होगे कि मैं डरा रहा हूँ, मैं डरा रहा नहीं हूँ, मैं बस आपको चेतावनी दे रहा हूँ कि आप क्या करो, आप ये जो चीज है बार बार प्रैक्टिस करो, क्योंकि आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक ये चीज आपकी चलने वाली नहीं है, आपको याद नहीं रहेगा। फिर वही हाल हो जाएगा कि भैया कंसेप्ट समझ लिया, अब एग्जाम में जाके तोड़ेंगे फोड़ेंगे, नहीं होने वाला है। कॉपी कर लिया, आप कई स्टूडेंट्स तो ऐसे भी होंगे कि यहाँ पे कॉपी कर लिया, अब कॉपी करने के बाद क्या जाएंगे, हम एग्जामिनेशन देने जाएंगे, फिर एग्जाम लगे अरे क्या था, ये करना था, टू यहाँ पे लगाना था, बाय लगाना था, इसका इफेक्ट यहाँ पे जाएगा, इफेक्ट यहाँ पे जाएगा, तो ये दिक्कत आती है। तो ये चीज बोल रहा हूँ कि अभी से ये जो पूरा जो फ्लो है, ये फ्लो पूरा बना के रख लो अपना, इस तरह से चीजों को करोगे तो बट ऑब्वियसली बात है आप एक अच्छा खासा क्या मार्क्स जो है आप अपने एग्जामिनेशन में स्कोर कर सकते हो HALF YEARLY में, जिससे कहीं ना कहीं आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आएगा कि अब आप बोर्ड एग्जाम्स के लिए या फिर आपका जो फाइनल एग्जाम होगा उसके लिए आप क्या तैयार हो, आप पेपर क्या दे सकते हो। क्योंकि देखो यहाँ पे जितनी चीजें आप अच्छे से कर लोगे कहीं ना कहीं उतना सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा, आपका जो बर्डन है वो कंप्लीट हो जाएगा। 12th वालों के लिए बता रहा हूँ कि दिवाली के बाद आपके पास बहुत कम टाइम बचेगा, आपको प्रीलिम्स देनी रहेंगी, आपको आपके स्कूल एंड कॉलेजेस में बहुत सारे स्पोर्ट्स फंक्शन चलेंगे, आपके एनुअल डे चलेगा, ऐसे बहुत सारी चीजें आने वाली जहां पे आपको पढ़ने का जो टाइम है वो बहुत कम मिलेगा। इसलिए बोल रहा हूं कि जितना भी सिलेबस है HALF YEARLY का वो अभी से पढ़ लो, अभी खत्म कर दो, काम आपका क्या एकदम क्लियर हो जाएगा। समझ में आएगा तो आपके पास आगे बर्डन नहीं रहेगा। आपके एबीटी होगा, प्रीलिम्स का एबीटी होगा, फिर बोर्ड का एबीटी होगा, देखते देखते आपका बोर्ड एग्जामिनेशन कब आ जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो मेरे ख्याल से आपको चीजें समझी है, समझी है तो प्लीज अपने जो एग्जामिनेशन आपकी खत्म हो चुकी है या फिर शुरू होने वाली है या फिर आपने फर्स्ट यूनिट दे दिया और अपने सेकंड फर्स्ट सेमेस्टर के लिए आप क्या होने तैयारी आपने शुरू कर दी कि की नहीं है कि नहीं की है, प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना दोस्तों। और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों साथ शेयर करना, ताकि ऐसे और कई सारे वीडियोस हम आपके लेकर आ सके आपके अपने Pradeep Giri Commerce Academy पे दोस्तों।